जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप, क्या हाल है आपके? अच्छा, अब हम चैप्टर एट पे जंप करेंगे। चैप्टर एट है आपका बुक के हिसाब से scheduling resources and cost. Basically इसमें आपने नाम से ही जज कर लिया होगा कि किस तरीके से हम लोगों ने स्केड्यूल करना है अपना आ, अपने सारे रिसोर्सेज को किस तरीके से करना है, आपकी कॉस्टिंग क्या है। इन्हीं दो चीज़ों पे आपकी पूरी की पूरी पूरा का पूरा सॉरी जो चैप्टर है वो बेस करता है। ठीक हो गया। अब आपके पास जो प्रोजेक्ट होता है उस और आपके पास जो उसकी सारी डिटेल होती है, जो आपको मैंने बताया था कि डिटेल रिपोर्ट आप बनाते हैं, उसमें उसके बाद जब आप देखते हैं उसके कि आपके पास क्या क्या अपनी फर्म के अपने आपका कितना फाइनेंशियल मसल आपका कितना स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, <coughs> प्लस आपके पास रिसोर्सेज कितने हैं, ठीक है, फिर आप इस बेस पे एक प्लान डेवलप करते हैं कि मैं ये प्रोजेक्ट स्टेप बाय स्टेप इतने पैसों में ये प्रोजेक्ट मैं कंप्लीट कर लूँगा, ठीक है, और मेरे ये ये रिसोर्सेज होंगे जो जो मैं इस तरह एलोकेट किया करूँगा, ठीक है। जैसे आपको याद होगा कि मैंने क्रिटिकल पाथ एनालिसिस जब हम इससे पिछले चैप्टर को डिस्कस कर रहे थे तो उसमें मैंने आपको बताया था कि हम मुख्तलिफ टीम्स को अगर चलाते हैं साथ साथ तो किस तरीके से चला सकते हैं, ठीक है। तो उसी में कॉस्ट भी आपकी हो जाएगी कि उसी में एक एक प्रोजेक्ट में जब आपने उसको डिवाइड किया कि ये उस टीम को देना है, टीम ए को देना है जो एक काम करेगी, टीम बी को देना है वो एक काम करेगी, टीम सी को देना है वो अपना काम करेगी, ठीक है। तो उसमें फिर आपके ये आपके रिसोर्सेज होंगे, ठीक है। फिर इसमें आपकी हर एक जो टीम है उसकी क्या कॉस्टिंग वगैरह होगी। जब आप ये पूरी की पूरी रिपोर्ट डेवलप करते हैं तो आ, ये आपके पास एक आ, एक रिपोर्ट होती है बेसिकली, जिसको फिर आप अपने जो एक्चुअल वर्क है ना उसके साथ कंपेयर करते हैं, ठीक है। आप एक बेस लाइन बनाते हैं, आप ये कहते हैं कि मैंने जो एज्यूम किया था कि जो मेरे रिसोर्सेज हैं जो मेरी कॉस्टिंग है, मैं ये एज्यूम करता हूँ कि जो एंड ऑफ मई है, जो थर्टी फर्स्ट मई बनती है, मैं थर्टी फर्स्ट मई तक मैं ये काम इतना परसेंट कंप्लीट कर लूँगा और मेरे इतना परसेंट जो है वो इसमें इतने तकरीबन पैसे लग जाएंगे, ठीक है, वो इतनी कॉस्ट मेरी उसमें लग जाएगी। ये आपने अज्यूम किया था। जब आप एक्चुअली वर्क स्टार्ट करते हैं अपना, ठीक है, फिर आप देखते हैं कि आपने थर्टी फर्स्ट मई को कितना अचीव किया था काम, ठीक है, फिर आप कंपैरिजन्स करते हैं। तो आपकी एक जो बेस लाइन होती है ना वो ये एक तरीके से सेट करके दे रहा होता है। ये आगे की रिपोर्ट्स के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। आपके जो आपने काम लोगों से निकलवाना है, किस तरह से करवाना है, वो इस पर आपका बड़ा मैटर करता है, ठीक हो गया। फिर इसमें आपका ये है कि जो आपकी एक टीम होती है, आप ऐसा कर लें कि सीईओ हो गया या कोई प्रायोरिटी टीम हो गई अगर आपकी किसी एक फर्म की जो प्रोजेक्ट को देखती है कि किस प्रोजेक्ट को प्रायोरिटी देनी चाहिए, या जो भी आपका बंदा जो प्रोजेक्ट मैनेजर है वो देख रहा है कि यार मुझे ये कौन सा प्रोजेक्ट जो सारे पॉपअप करते हैं उसमें से कौन सा मुझे सिलेक्ट करना चाहिए, वो बेसिकली ये सारी चीज़ें देख कर ही सिलेक्ट करता है प्रोजेक्ट को कि मेरे पास कितने Resources हैं, ठीक है, मैं कितने Resources के साथ जो है इस प्रोजेक्ट को लेके चल सकता हूँ, लेके चल भी सकता हूँ कि नहीं ले लेके चल सकता। Resources के साथ साथ वो कॉस्ट को भी देखता है कि मैं इस कॉस्ट में ये काम कर सकता हूँ कि नहीं, जितना मेरा अपना पर्सनली फाइनेंशियल बजट है कि मैंने अपनी टीम को किसी तरीके से मैनेज करना है फाइनेंशियली, मैंने इक्विपमेंट्स को कैसे फॉलो करना है, ओ परचेज करना है, जो भी करना है मैनेज करना है, वो इस तरीके से सारी चीज़ें देखता है। ठीक हो गया। अच्छा, वो जब ये सारी चीज़ें देखता है फिर उसके बाद वो सेलेक्ट करता है। वो इस तरह से नहीं कर सकता कि अगर फ़र्ज़ करें मेरी एक कंप्यूटर की एक फर्म है फ़र्ज़ करें, ठीक है, और मेरे पास बारह ग्राफिक डिज़ाइनर्स हैं और मेरे पास ऑलरेडी इतने प्रोजेक्ट्स हैं कि मेरी ट्वेल्व के ट्वेल्व मेंबर्स जो हैं वो सारे के सारे उन ट्वेल्व प्रोजेक्ट्स पे लगे हुए हैं, ठीक है, और मैं थर्टीन प्रोजेक्ट फिर ग्राफिक डिज़ाइनिंग कोई उठा लूँ तो इट्स नॉट वाइज, क्योंकि मेरे पास इस टाइम पे अपना रिसोर्स लगाने का वो नहीं है, इस टाइम मेरे पास वो एक एक वो एरिया नहीं है कि मैं वो उसके लिए अपना जो है वो किसी एक बंदे को निकाल कर उस पर लगा सकूँ। ठीक हो गया। तो इस पूरे के पूरे हम चैप्टर में बेसिकली यही हम डिस्कस करेंगे आगे कि किस तरीके से हमें स्केड्यूलिंग करनी चाहिए, क्या करनी चाहिए। थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है और थ्योरेटिकल चैप्टर है और इसमें हम आपको इन डिटेल में मैं थोड़ा सा आगे बताता हूँ और बाकी हम क्लास के डिस्कशन में भी इसको लेके चलेंगे। तो बेसिकली आपके जो टाइप्स ऑफ कंस्ट्रेंट्स हैं ना, वो सबसे जो मेजर हैं, जो तीन मेजर जिनको काउंट किया जाता है वो तीन है, ठीक है। एक है पीपल आपका, एक है मटेरियल्स और एक है इक्विपमेंट। पीपल में आपके बेसिकली जितनी भी जो है ना आपका जो मैन पावर होती है वो सारी की सारी इसमें इंक्लूड है, चाहे वो एक पीएन हो, ठीक है, एक लेबर हो, एक मतलब छोटा से छोटा बंदा भी हो सकता है उसमें और बड़े से बड़ा भी हो सकता है, लाइक किसी एक कंपनी का सीएफओ, सीईओ कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो उसमें आपके सारे के सारे लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। उनकी स्किल्स इंपॉर्टेंट होती हैं किसी भी काम के लिए। अगर आप देखें कोई भी एक प्रोजेक्ट है, ठीक है, तो उसमें हर तरह का आपको बंदा चाहिए होगा। अगर बड़ा प्रोजेक्ट है, अगर आपको एक रोड कंस्ट्रक्शन का काम है, ठीक है, तो उसमें आपको सिविल इंजीनियर टाइप के बंदे चाहिए होंगे, आपको लेबर चाहिए होगा, ठीक है। तो इसमें फिर उसमें आपको हो सकता है कि कोई ऐसा बंदा भी चाहिए जो पूरा का पूरा रिसोर्स एलोकेट करे, जैसे एक प्रोजेक्ट मैनेजर है उसके नीचे वो एक और बंदा अपने साथ रख ले। तो इसमें आपके बेसिकली डिपेंड करता है कि किस तरह के लोग हैं, किस तरह का प्रोजेक्ट है, उस हिसाब से किस तरह के लोग हैं। तो किसी भी एक प्रोजेक्ट में जो तीन मेन चीज़ें होती हैं उसमें एक सबसे पहले सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ होती है आपका बंदा, कि वो बंदे किस टाइप के हैं, बंदे हैं, हमारे पास लेबर स्किल का कोई मसला तो नहीं होगा, ठीक हो गया। प्रोजेक्ट में हमें हर तरह के बंदे चाहिए होंगे, हमें किस तरह से स्केड्यूल करना है उनको, किसकी एक्सपर्टीज़ कितनी ज़्यादा देर के लिए चाहिए, किसकी एक्सपर्टीज़ कितनी थोड़ी देर के लिए चाहिए, ठीक हो गया। एक डेंटल केयर है, उसको एक कंप्यूटर वाले बंदा नहीं चाहिए होगा, तो वो सिर्फ एक वेबसाइट बनाएगा, ठीक है, उसको सिर्फ इतनी देर के लिए एक बंदा चाहिए। लेकिन एक वही बंदा है, उसको अपने ऑफिस की सफाई वगैरह के लिए रोज़ जो है वो एक से दो ये चाहिए हैं जो सफाई वगैरह करें, एक क्लीनर है, ठीक हो गया, उसको एक दो डॉक्टर्स चाहिए हैं। इस हिसाब से आपके पीपल हो जाएगा, ठीक हो गया। मटेरियल्स का भी आप इस तरह से देख लें कि दूसरे नंबर पे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है वो आपका मटेरियल होता है। आपने सुना ही होगा कि मटेरियल रुक गया तो प्रोजेक्ट रुक गया, ठीक है। ये आपके किसी भी आपके बुक की भी एक बड़ी अच्छी एग्जांपल है इसमें जो उन्होंने दिया हुआ है कि जो मटेरियल है वो किसी भी प्रोजेक्ट में अगर आपका थोड़ा सा भी डिले हो जाए तो सारा का सारा प्रोजेक्ट जो है वो डिले हो जाता है, ठीक है। जैसे आपका मटेरियल की लेट अराइवल भी हो तो वो भी आपका वो दिन एक तरीके से ज़ाया कर देता होता है। इसमें एक बुक में बड़ी अच्छी एग्जांपल लिखी थी, उन्होंने कहा था कि गोल्डन गेट ब्रिज जो है आपका, जो अमेरिका में है, आपने अक्सर मूवीज़ में भी देखा होगा उस ब्रिज को। उस ब्रिज की जो कंस्ट्रक्शन थी वो रात को 12 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक की थी, उसके अलावा वो आप काम नहीं कर सकते थे। हालांकि अगर आप वो देखें तो वो बहुत पुराना बना हुआ है, बहुत ही पुराना बना हुआ है, बट स्टिल उस टाइम भी वो हज़ार डॉलर पर मिनट पड़ जाता था अगर वो 5 बजे के बाद काम करते थे, ठीक हो गया। तो मटेरियल्स उन लोगों ने उस टाइम के हिसाब से मैनेज करना है, ठीक है। उस मौके पे आपके पास वो मटेरियल अवेलेबल होना चाहिए कि जैसे ही आपका टाइम स्टार्ट होता है तो आप वो करें। एक और आपकी बुक में एग्जांपल दी हुई थी कि वो एक कोई ऑयल फील्ड थी जिसमें वो मंथ था पूरे ईयर का, जिसमें वो एक ही दफ़ा में वो काम कर सकते थे, ठीक है। और अगर वो उस में अपनी चीज़ों को लेट कर देते थे, मटेरियल अगर उनको देर से पहुँचे तो पूरा का पूरा मतलब प्रोजेक्ट तबाह हो जाता था, वो फिर अगले साल पर चला जाता था, ठीक हो गया। तो इस हिसाब से आपका मटेरियल भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पीपल हो गया, मटेरियल हो गया, तीसरे नंबर पे आपका इक्विपमेंट, ठीक हो गया। इक्विपमेंट भी आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी प्रोजेक्ट के लिए। थर्ड पार्ट जो मैंने अभी आपको बताया इक्विपमेंट का, उसमें अगर आप देखें तो आपका जो इक्विपमेंट है वो इस तरह से इम्पोर्टेंट होता है कि आप देखें जैसे आपके कंप्यूटर्स हो गए, आपके कोई हॉस्पिटल है तो उसकी अपनी चीज़ें हो गई। जैसे अब आजकल आप देखें जैसे कोरोना है तो आपका इक्विपमेंट जो है आजकल ये जो लाइफ सपोर्ट के तौर पे जो आप लगाते हैं ऑक्सीजन वगैरह, ये आजकल आपके इक्विपमेंट शॉर्ट हुए हुए हैं, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई है आजकल के हिसाब से, ठीक है। अब यहाँ पे आपको मैं एक एग्जांपल ये देता हूँ कि हाँ, बाज़ दफ़ा प्रोजेक्ट इस तरह से होते हैं कि आपको जो है इक्विपमेंट को आप ज़्यादा कर लेते होते हैं, बट डिपेंड करता है कि हर दफ़ा वाइज है उसको रखना कि नहीं। इस टाइम अगर आप देखें कि हमें कितनी चाहिए हैं ऑक्सीजन वाले, ठीक है, अभी बहुत ज़्यादा चाहिए, बहुत ही ज़्यादा चाहिए क्योंकि डिमांड इस तरह से आई हुई है, ठीक है। लेकिन क्या हमें इंशाल्लाह जिस टाइम ये सिचुएशन ख़त्म होगी तो क्या हमें साल के बाकी दिनों में भी इतने ही चाहिए होंगे? तो आंसर इज़ नो, ठीक है। हर हॉस्पिटल उसको नहीं रखेगा अपने पास क्योंकि उसकी अपनी अलहदा से भी कॉस्ट वगैरह होगी, उसको मेंटेन करना और एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो इस हिसाब से अगर आप देखें तो इक्विपमेंट को आप आगे पीछे कर सकते हैं, ठीक है, अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से, टाइम के हिसाब से, ठीक है। लेकिन ये यूजुअली इस तरह से प्रैक्टिस नहीं किया जाता। आप अपनी चीज़ों को यूजुअली इक्विपमेंट के हिसाब से ही स्केड्यूल करते हैं या आप चीज़ों को इस तरह से कर लेते होते हैं कि लाइक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ कि एक एक फ़र्ज़ करें एक क्लिनिक है, ठीक है, डेंटल क्लिनिक है। उस डेंटल क्लिनिक वाले ने उसके लिए एक मरीज़ एक प्रोजेक्ट ही होता है ना कि उसका एक दांत निकालना है बेसिकली या कुछ भी करना है, ठीक है। तो अब उसने क्या करना है कि वो अपने उस इक्विपमेंट के हिसाब से प्रोजेक्ट को डिवाइड कर लेता है कि मैं पेशेंट नंबर ए को इतने बजे बुलाऊँ, पेशेंट नंबर बी को इस तरह से बुला लूँ, ठीक है, थ्री पेशेंट नंबर सी को इतने बजे बुला लूँ, ठीक है। तो वो बेसिकली अपने इक्विपमेंट के हिसाब से अपना वो कर लेता है। वो ये भी कर सकता है जो कि वाइज नहीं है डेफिनेटली, बट वो ऐसे भी कर सकता है कि वो इक्विपमेंट ज़्यादा कर ले जिस टाइम मरीज़ ज़्यादा है, ठीक है, तो इस तरह से भी हो सकता है। तो बेसिकली जो तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हो गई हैं वो आपको समझ आ गई होंगी कि एक पीपल है, ठीक है, ह्यूमन रिसोर्स आपकी होगी। ह्यूमन रिसोर्स यूजली हम कहते हैं कि उन्हीं का काम है सारा का सारा कि वो वही ह्यूमन रिसोर्स वाले जो हैं वो सारे बंदे अरेंज करें, मैनेज करें, हमें ला कर दें इसके किस काम में। वो कहते हैं ना कि right job for the right person, वो जॉब एलोकेट करें, वो रिसोर्स एलोकेट करें उस बंदे के साथ। मतलब रिसोर्स तो नहीं मैं यहाँ पे इस तरह से कहूँगा, मैं इस तरह से कहूँगा कि उसकी स्किल्स के हिसाब से, रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से उसको रखें। मटेरियल्स हो गया आपका सेकंड नंबर पे, ठीक हो गया कि मटेरियल्स आपके पास ऐसे होने चाहिए कि आपके पास हो, और थर्ड नंबर पे आपका इक्विपमेंट। और एक जो चीज़ इसमें मैं ऐड करना चाहूँगा, वैसे बेसिकली आपकी बुक में नहीं है बट मैं ज़रूर चाहूँगा कि आप लोग भी ऐड करें। देखें आपके जो प्रोजेक्ट कोई भी किस्म का हो उसमें हम ये तो कह देते हैं कि पीपल हो गए, ह्यूमन रिसोर्स बेसिकली इक्विपमेंट्स हो गए, आपके टूल्स हो गए, या जो भी आपका इस तरह के मटेरियल वगैरह हो गए। एक चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है वो है टाइम, ठीक है। मैं टाइम के बहुत ज़्यादा उसके उसमें हूँ, मतलब फेवर में। I don't know why कि आपकी बुक में इसको कंस्ट्रेंट्स में क्यों नहीं लिखा गया, आगे डिस्कस ज़रूर हुआ है ये, बट आपके कंस्ट्रेंट्स वाले पार्ट में नहीं है शो किया गया कि जिस टाइम पे आपके ये बुक वाले ने लिखा, जो इसकी जो तीन पार्ट्स लिखे हैं उसमें ये क्यों नहीं लिखा फोर्थ, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी, लेकिन स्टिल टाइम जो है आपका, टाइम इज़ मनी जिसे कहते हैं, तो बहुत सी चीज़ों में आपका टाइम बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। हम आपकी जैसे डेडलाइंस कुछ इस तरह की होती हैं, जैसे आपके असाइनमेंट की भी होती है, किसी भी चीज़ की होती है आपके, जैसे आपने किसी चीज़ की अनाउंसमेंट कर रखी है ऑलरेडी कि आपने इस तारीख को ये काम करना ही करनी है। लाइक अगर आपने कह दिया है कि आपने चार साल में ये डिग्री कंप्लीट करनी है, ये एक टाइम है। चलें, ये तो थोड़ी इतनी अच्छी एग्जांपल नहीं मैं आपको दे सकता, लेकिन आपको मैं एक और एग्जांपल हाँ दे सकता हूँ उस तरह से कि आपके फ़र्ज़ करने का कोई एक मॉल है, उन्होंने कहा है कि हम इस बिल्डिंग का इफ्तिताह जो है वो इस तारीख को करेंगे, या इससे बड़ा प्रोजेक्ट आप ये देख लेंगे पी एस एल का जो पहला प्रोजेक्ट हुआ था क्रिकेट का, उन्होंने जो उसकी ओपनिंग सेरेमनी थी तो उन्होंने एक टाइम दिया था, अब उस टाइम में सारा का सारा काम करना था। तो इस सेंस में टाइम को इन लोगों ने क्यों नहीं इस तरह से मेंशन किया है, नो आइडिया, बट टाइम को मैं ज़रूर कहूँगा इस बात पे कि नहीं, टाइम को भी आप लोगों को वो करना चाहिए, इसमें ऐड करना चाहिए। ये बुक में नहीं है बट मैं इसको पर्सनली ऐड करना चाहूँगा आप लोगों के इसमें नॉलेज में। अब हम डिस्कस करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ अ स्केड्यूलिंग प्रॉब्लम। ठीक हो गया। इसमें बेसिकली प्रोजेक्ट मैनेजर को मुतल्लिक बताया जाता है कि प्रोजेक्ट मैनेजर ने ये काम करना है कि जब भी उसको कोई प्रोजेक्ट को हायर करता है या अचीव करता है तो उसके बाद वो उसको थोड़ा सा बताएगा, आइडेंटिफाई करके लोगों को समझाएगा कि जो भी है, जो भी स्टेक होल्डर्स हैं उस प्रोजेक्ट उन सबको बताएगा कि ये टाइम बाउंड है, टाइम कंस्ट्रेंट है या रिसोर्स कंस्ट्रेंट है। ठीक हो गया। अब इन दोनों में फ़र्क क्या होता है? टाइम कंस्ट्रेंट प्रोजेक्ट ये होता है कि उसका जो इम्पोज टाइम है ना, जो आपके ऊपर लगाया गया कि आपने इसमें करना ही करना है, ठीक है, तो वो आपने उसी में ही करना है, ठीक है, उसको कंप्लीट करना है, ठीक है। अब उसको मैनेज करने के लिए अगर आप फ़र्ज़ करें किसी एक टाइम पे अपने स्केड्यूल जो आपका था उससे अगर आप लेट भी हो रहे हैं तो आप Resources ज़्यादा डाल लें और उस Resources ज़्यादा डालने पे आप उस प्रोजेक्ट को थोड़ा जल्दी कंप्लीट कर सकते हैं। लाइक अगर फ़र्ज़ करें कि आपका एक एक है जैसे आपकी ओपनिंग सेरेमनीज होती हैं यूजली, ठीक है, उसमें आप पहले ही बता देते होते हैं कि ना हम फिफ्थ अप्रैल को जो है वो आ, इस चीज़ को हमने करना ही करना है, ठीक है, हमने इसकी ओपनिंग की डेट दे दी है, ठीक है, जैसे आपकी ये पीएसएल वगैरह हो गई, क्रिकेट की लीग्स हो गई, ठीक है। अब ये हो जाता है कि आप उसकी तैयारी शुरू करते हैं, स्टेडियम तैयार करना, उसकी एग्जीबिशन कैसे करनी है, एग्जीक्यूट कैसे करना है, वो सारे फायर वर्क्स और ये फलाना ढिमकाना सारी चीज़ें हो गई, ठीक है। अब आप ऐसा होता है कि जैसे जैसे प्रोजेक्ट करीब आता है आप देखते हैं कि जो हमने जो प्रोजेक्टेड हमारी जो प्रोफाइल जो रिपोर्ट थी उसमें हमने बताया हुआ था कि हम इस तारीख तक ये अचीव करेंगे, इस तारीख तक ये अचीव करेंगे, लेकिन हम थोड़ा सा पीछे रह गए, तो हम क्या करते हैं वहाँ पे कि हम Resources ज़्यादा कर देते हैं। ह्यूमन रिसोर्स हो सकती है कि हम उसमें लेबर ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है, जहाँ हम घास काटने के लिए समझें कि हम पंद्रह बंदे रख रहे थे स्टेडियम की, अब हम स्टेडियम की घास काटने के लिए समझ लें कि हमने पच्चीस बंदे कर लिए ताकि हम जो थोड़ा पीछे रह गए हैं हम उसको कम कर सकें, उस गैप को, उस ड्यूरेशन को, ठीक है। इसी तरीके से फायर वर्क्स हैं अगर हमारे, तो अगर हमें वो लगा रहे हैं, जो भी काम उस लोगों को कर रहे हैं वो अगर पंद्रह बंदे कर रहे हैं तो हम बीस बंदे कर लेते हैं। हम इसी तरीके से स्टेडियम की लाइट्स हैं वो हम इस तरह से Resources लोगों की ज़्यादा कर सकते हैं, इस तरह हम इक्विपमेंट्स भी ज़्यादा कर सकते हैं कि फ़र्ज़ करें कि अगर आप मशीन को हायर कर लेते हैं, इक्विपमेंट्स आपने ज़्यादा कर लिए कि जैसे आपने लाइट्स लगानी है किसी एक स्टेडियम में, ठीक है, तो जहाँ आप देखते हैं कि अगर दस मशीनें दस घंटे में एक वो लगाते हैं तो आप ऐसा करते हैं बीस मशीनें ले आते हैं। आप बीस मशीनें लेकर आएंगे तो वो उतनी देर में दो कर जाएंगी, ठीक हो गया। दूसरी जब आप दस मशीन एक्स्ट्रा करेंगे तो ज़ाहिर बात है लेबर भी ऐसा आगे करेंगे, तो सारी की सारी चीज़ें आगे हो जाती हैं। तो टाइम टाइम कंस्ट्रेंट प्रोजेक्ट वो होते हैं जिसमें आपका टाइम जो है ना वो फिक्स होता है कि आपने इस टाइम तक ये काम मुकाना ही मुकाना है, ठीक हो गया। इसके बरक्स आप रिसोर्स कंस्ट्रेंट की बात करते हैं। रिसोर्स कंस्ट्रेंट में ये होता है कि आपके पास रिसोर्सेज जो है ना वो लिमिटेड है, लेकिन आपका टाइम जो है ना वो आप आगे पीछे हो जाए तो उतने मसले वाली बात नहीं है, ठीक है। बहुत ज़्यादा आगे पीछे ना हो, लेकिन आपका होता है कि बस ये रिसोर्सेज हैं, इसी रिसोर्सेज में अब आपने जो है वो हम्म, सारे काम मुकाने ही मुकाने हैं, ठीक है। लाइक अगर आप देखें कि हम यूजली जो घरों की छतें डालते हैं, एग्जांपल मेरे भी जहन में आई है, तो हम उसमें पहले ही बता देते होते हैं कि हमारे पास जो है वो 500 जो है वो सीमेंट के बैग्स लगेंगे, फ़र्ज़ करें एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है। तो हमारे पास रिसोर्सेज यही हैं, ठीक है, और हमने अपनी लेबर भी बताई हुई है कि वही तीस बंदे हैं जो काम कर रहे होंगे। अब हमारा टारगेट ये था कि हमने वो छः घंटे में पूरी की पूरी छत तैयार हो जाएगी, हमारी पूरी की पूरी छत बन जाएगी। But just in case worst scenario में हमारा वो टाइम आगे पीछे हो जाता है तो हम उसको छः से सात घंटे तक भी कर सकते हैं, साढ़े सात घंटे भी कर सकते हैं। रिसोर्सेज हमारे पास वही हैं कि हमने उन्हीं तीस मजदूरों को, उन्हीं तीस लेबर को पकड़ना है और हमने उन्हीं पचास, पाँच सौ, सॉरी, फाइव हंड्रेड जो बैग्स हैं, सीमेंट बैग्स हैं, हमने उसी में काम करना है। तो यहाँ पे बेसिकली आपका ये बात होती है कि टाइम कंस्ट्रेंट में क्या होता है कि टाइम आपका फिक्स है, ठीक है, उस टाइम में आपने मुकाना ही मुकाना है। रिसोर्सेज आप ज़्यादा कर सकते हैं उस टाइम को अचीव करने के लिए, बट इन रिसोर्स कंस्ट्रेंट आपके पास रिसोर्सेज जो है ना वो फिक्स है, ठीक है, आपने उसी रिसोर्सेज में सारे के सारे काम करने हैं। फिर इसके बाद आपकी एक चीज़ को इंट्रोड्यूस किया गया है बुक में, उसको कहते हैं स्प्लिटिंग एक्टिविटीज़। आप ना स्प्लिट कर लेते हैं टास्क को या टीम को या स्किल्स किसी बंदे की इस तरह से ना। तो अब देखिए कि इसमें मैटर ये करता है कि हम जो स्प्लिट करें काम, ठीक है, उसमें अगर हम एक बंदे को कहीं एक जगह से उठा के दूसरी जगह करते हैं, किसी एक इक्विपमेंट को जाके कहीं एक जगह से दूसरी जगह पे करते हैं, तो उसकी पहले तो हमें ये देखनी भी पड़ेगी कि उसकी उस चीज़ को स्टार्ट करने का, उसको कहते हैं ना एक शट डाउन कॉस्ट एक होती है, ठीक है। अच्छा, स्टार्टअप कॉस्ट और शट डाउन कॉस्ट कहीं उस चीज़ को करने पे कहीं बहुत ज़्यादा तो नहीं है, ठीक है। एक तो ये चीज़ भी देखनी पड़ती है। लाइक अगर देखें कि मैं अगर कोई एक एक आपका कोई आ, काम है, लाइक एक बंदा है वो कुछ आ, काम कर रहा है बहुत ख़ास किस्म का, लाइक मैं पांच बंदे हैं जो मेरे घर के कारपेंटर हैं जो कि काम करने में लगे हुए हैं, ठीक है, और मैं उनमें से किसी दो बंदों को कहता हूँ कि आप आके जो है ना मेरी टेबल बना दें, ठीक है। तो अब बेसिकली जो ये इस टाइम पे निकालना उनको उस प्रोजेक्ट में से ये थोड़ा सा ठीक नहीं है, ठीक है, इस मामले में। लेकिन फ़र्ज़ करें कि अगर एक मैं एक प्लानर है जो प्लान जो डिज़ाइन करके मुझे दे रहा है कि थ्री डी में क्या आपकी जो टेबल है वो इस तरह की लगेगी जब बन जाएगी और आपकी अलमारियाँ ऐसे लगेंगी, ठीक है, उस डिज़ाइनर ने तो अपना काम कर दिया, ठीक है, एक तरीके से। अगर मैं उसको कहता हूँ कि अच्छा चले अब आपके कारपेंटर और बाकी जो टीम है वो उस काम पे लगी रहे, आप एक काम करें कि आप मुझे जो है एक तरफ जो है ना एक नई मेज़ का मैं सोच रहा हूँ कि एक नई टेबल आप अगर मुझे बना के दें डिज़ाइन उसका, तो वो कर सकता है काम, ठीक है। तो आपने हमें हमें इस तरह के एक बंदे को लिखाया उस टीम में से जो कि उस टाइम पे उतना ऑक्यूपाइड नहीं था, ठीक है, हो गया। तो आप स्प्लिट भी कर लेते होते हैं एक्टिविटीज़, या फिर ऐसा कर लेते होते हैं कि किसी को किसी से आगे पीछे कर लेते होते हैं, बट मैटर बहुत ज़्यादा करता है इस चीज़ का कि वो बंदा उस मौके पे कितना इम्पोर्टेंट है उस करंट एक्टिविटी के हिसाब से जो अभी चल रही है। अगर वो वहाँ से निकालते तो करंट एक्टिविटी कितना हिल जाएगी अपनी जगह से, कितना वो होगा। अम, कहने को तो वो चार दिन अगर बंदा गायब हो जाए, चार घंटे भी गायब हो जाए, लेकिन यह है कि और चीज़ें भी उस पर बड़ी ज़्यादा बाउंड होती है। आपने वो देखा होगा क्रिटिकल पाथ एनालिसिस, अगर वो क्रिटिकल पाथ में आता है वो काम और वो बंदा और वो प्रोजेक्ट, तो फिर इसका मतलब यह है कि आपका पूरा का पूरा प्रोजेक्ट जो है वो आगे पीछे हिल जाएगा अपने ड्यूरेशन से, ठीक हो गया। तो इस मौके पे आप इस चीज़ को फोकस करेंगे कि जब आप स्प्लिट करें एक्टिविटीज़ तो ज़रा देखभाल के करें कि अगर आप, अभी मैंने आपको इस तरह बंदे की एग्जाम्पल दी, इस तरह से आप किसी एक इक्विपमेंट की भी कर सकते हैं। जैसे अगर एक कुकिंग का कोई काम हो रहा है, ठीक है, और आप उस जगह पे फ़र्ज़ करें कि आपने वही गैस का पाइप उतार के जनरेटर पे लगा दिया, ठीक है, तो आपके जितने भी स्टोव थे, जितने भी चूल्हे थे वो बंद हो गए, ठीक है। तो बेसिकली वो अगर आपने खाना छः बजे अगर सर्व करना है शाम का, तो आपको तो उतनी देर, अगर आपके कोई इस टाइम समझ ले दो से तीन बज रहे हैं, तो बेसिकली आपने बड़े तमाम कुक्स को और वो सारी चीज़ों को आगे पीछे कर दिया। तो ये मैंने आपको एग्जांपल इक्विपमेंट के हिसाब से भी दे दी। फिर इसके बाद बताया हुआ है थोड़ा सा कि बेनिफिट्स ऑफ स्केड्यूलिंग Resources. देखें, किसी भी चीज़ को अगर आप प्री डिफाइन कर देना, ठीक है, तो ये आपके लिए वैसे ही बहुत अच्छा होता है। किसी भी चीज़ में, आप प्रोजेक्ट में नहीं, किसी भी लाइफ में ना, आप इस तरह से देखें, ठीक है। अब इसमें चलें, जिस तरह से बात लेके चल रहा है वो प्रोजेक्ट के हिसाब से, अगर आप पहले ही बता दें कि इस मशीन में इतना घंटे काम करना है और इस बंदे ने इतने घंटे काम करना है, ठीक है, आपको बहुत सी चीज़ें पहले ही आइडिया हो जाएगा कि अगर आप आठ घंटे में इतना काम अचीव कर लेते हैं एक बंदे से, मतलब हम यूजली कंसिडर यही करते हैं ना कि एट वर्किंग आवर्स हैं, एट से नाइन, ठीक है, तो जनरली हम इसी रूल को फॉलो करते हैं, ठीक है। तो अब आपका ये होगा कि आपको पूरा के पूरे प्रोजेक्ट की ना एक टाइमलाइन मिल जाएगी कि कितनी दिनों में ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो सकता है, ठीक हो गया। अब उसमें ये भी है कि आपको ये भी आइडिया हो जाएगा कि एक मशीन की कैपेसिटी कितनी है, एक बंदे की कैपेसिटी कितनी है, आप उसी हिसाब से अपने सारे Resources को इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर ये भी है कि आप बहुत से नुकसानात से बच भी जाते हैं।
आप लोगों को ये भी आइडिया होगा कि अगर आप अपने किसी एक रिसोर्स को सही यूज़ ना करें तो वो बेसिकली एक लाइबिलिटी होती है, ठीक है? वो एक नुकसान बनना पड़ जाता है, वो उस पर आपको अच्छे खासे पैसे कॉस्ट पड़ जाती है। देखिए आपको एग्जांपल ऐसे देता हूँ, आपकी एक फर्म है, आप उस फर्म में एक एम्प्लॉय लें जो काम ना करे, ठीक है? वो आपका एक रिसोर्स है, एक स्किल है, ठीक है? आपने उसको पैसे तो देने ही देने हैं, तो जब आपने उसको पैसे देने ही देने हैं तो बेसिकली और आप उसे काम नहीं ले रहे तो वो एक तरीके की लाइबिलिटी है आप पर, ठीक हो गया। तो आप बेसिकली जब इस तरह से करते हैं ना तो आपको ये भी पता होता है कि आपने किस बंदे को क्या असाइन करना है। आपके पास सारी सामने चीज़ें लिखी हुई आई हुई होती हैं, एक तरीके से सामने नज़र आ रही होती हैं कि आपका हर बंदा काम कर रहा है, ठीक है, कितनी देर उसने काम करना है और कितना उसने काम आपको उस दिन में या उतने वीक में डिलीवर करना है, ठीक है। तो आपके पास पूरा जो है एक रिकॉर्ड होता है जिसको आप फिर जो है ना बेसिकली आप कैसे कहते हैं कि वो एक गेज होता है आपके पास, ठीक है, एक थ्रेशोल्ड होता है कि आपने यहाँ तक अचीव करवाना है काम उससे उस और उसकी एक नॉर्मल बंदे की जो मतलब कैपेसिटी है वो इतने काम करने की है इस स्किल के, तो ये भी इतना ही करेगा और इतने हिसाब से अगर हम लेके चलते हैं तो इस तरह से काम होगा, ठीक हो गया। तो इसमें ये भी होता है कि आपको हर तरीके से आइडिया हो जाता है कि आपको रिस्क भी आइडेंटिफाई हो जाते होते हैं इसमें, ठीक है, थोड़ा बहुत कि जो हमने पिछले चैप्टर में बात की थी, पहले जो हमने पढ़ा था लास्ट वीक में कि हमें आइडिया हो जाएगा कि एक बंदा जो है हम उसे अगर आठ से दस घंटे काम है तो इट्स ओके, बट अगर इससे ज़्यादा लेंगे तो उसकी हेल्थ के लिए ख़तरनाक हो सकता है। अगर कि खुदा ना खास्ता बंदे को कुछ हो जाता है, बीमार हो जाता है या कुछ इस तरह की सिचुएशन हो जाती है, तो फिर हमारे पे प्रेशर आ जाएगा कि फिर इसके हिस्से का काम कौन करेगा, ठीक है। इस तरह से इक्विपमेंट है, अगर वो छः घंटे का काम कर सकता है वो इक्विपमेंट, जैसे फ़र्ज़ करें कोई एक मशीन है वो छः घंटे मैक्सिमम काम कर सकती है, तो फिर आप उसको ज़्यादा नहीं खींचेंगे, उसको खींचेंगे तो वो ख़राब हो जाएगी, ख़राब होगी तो फिर आपका काम सारा का सारा रुक जाएगा। तो आप इस तरह से रिस्क वगैरह भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो स्केड्यूल करने का फ़ायदा और भी बहुत सारे होते हैं इस तरीके से। आप उसमें एक एक चीज़ जो है ना आपके सामने बनी हुई आई हुई होती है कि हर बंदा काम कर रहा है, इक्विपमेंट काम कर रहा है, कितना काम करना है, कितने दिन लगेंगे, क्या हिसाब है। फिर आपके चैप्टर में डिस्कस किया गया है असाइनिंग प्रोजेक्ट वर्क को कि किस तरीके से असाइन किया जाता है। ये भी एक मतलब हर एक आपकी इतनी एजुकेशन होगी कि आपको भी आइडिया होगा कि किस बंदे की कैलिबर के हिसाब से वो कितना काम देना चाहिए, ठीक है। अब लाइक ये कि अगर कोई एक हैवी किस्म का काम है, ठीक है, तो आप ये है कि आप ज़रा ऐसे बंदे को काम देंगे जो उस चीज़ से ज़्यादा फेमिलियर होगा, ठीक है, जो ज़्यादा सीनियर होगा, ठीक है, आप उस लोग उस बंदे को थोड़ा सा उस चीज़ से प्रायोरिटी देंगे। वो कहते हैं ना right job for the right person, ठीक है, ये वाला हिसाब होगा आपका, ठीक है। वो उस बंदे को ही आप देंगे जो कि जिसकी स्किल मैच करेगी, जो आपकी जो भी आपकी उस चीज़ की रिक्वायरमेंट है उस पर वो पूरा उतरेगा, ठीक है, आप यूजली उसी को ही कहेंगे। लेकिन एक दो चीज़ें यहाँ पे हमें ये रखनी पड़ेगी इंशाल्लाह जिस टाइम आप प्रोजेक्ट मैनेजर बने कि हर दफ़ा नॉट नेसेसरी कि आप हर टफ काम हर सीनियर बंदे को दें और हर हल्का काम हर लाउजी किस्म के बंदे को दें। आपको बाज़ दफ़ा ऐसे करना पड़ता है, वरना यही हो जाता है कि जो वो मतलब लोग छोड़ना शुरू हो जाते हैं जो सीनियर लेवल होता है या जिस पे आप बर्डन ज़्यादा देना स्टार्ट हो जाते हैं कि वो एक बंदा जिस पे आपको पता है कि वो काम ज़्यादा करता है तो आप उसको ही हर काम पकड़ाना शुरू कर देते हैं, वो फिर एक टाइम पे तंग आके स्विच करने की बात कर लेता होता है या प्रोजेक्ट छोड़ने की बात कर लेता होता है। और जो ढीला बंदा होता है वो फिर कहता है कि चलो मेरे हिस्से का काम तो बाकियों ने कर ही लेना है तो फिर मैं भी चिल करता हूँ। तो आप थोड़ा सा देखभाल के स्केड्यूल करते हैं काम को कि किसको क्या साइन करना है, ठीक है। अच्छा, साइन करने के में फिर आपको एक दो चीज़ें और भी नोट करनी चाहिए कि थोड़ा सा ना ऐसे ऐसे कोलैबोरेशन करा देना चाहिए किसी एक बंदे का, अगर कोई नया बंदा है, जूनियर है, एंट्री लेवल है, उसको सीनियर बंदे के साथ किसी एक प्रोजेक्ट पे ना थोड़ा सा लगा दें कि इससे थोड़ा सा जो है ना फेमिलियर हो जाए वो, ठीक है। थोड़ा सा एक तो ये होगा कि उसका कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा, ठीक है, वो नई चीज़ें थोड़ा सा सीखना शुरू हो जाएगा। और दूसरा आगे जाके इन फ्यूचर में अगर उन लोगों ने आगे जाके इकट्ठा काम करना है, या यहीं पे एक और एग्जांपल इस तरह भी देता हूँ कि अगर फ़र्ज़ करें कि दो बंदे ऐसे हैं जिन्होंने आपने देखा है कि किसी एक एक्टिविटी में, एक्टिविटी डी में जाके उन्होंने काम करना है, ठीक है, ए बी सी डी, ठीक है, समझे एच तक जो है एक्टिविटीज़ हैं, और एक्टिविटी डी में जाके दो बंदों ने काम करना है डी से लेके एच तक। तो आप ऐसा करते हैं कि आप जो है ये ना हो कि वो जब तब तक जाएँ तो पहली दफ़ा एक दूसरे के साथ बातचीत करें, तो थोड़ा सा आप कोशिश करते हैं कि आप एक काम करें कि ना एक्टिविटी बी पे और सी पे भी उन लोगों को कुछ इस तरह से कह देते होते हैं कि आप एक दूसरे के साथ अपनी इन्फॉर्मेशन ही शेयर कर लें, थोड़ा सा फेमिलियर हो जाता है बंदा, ठीक है, ताकि जब डी में और ई एफ और जी एच पे जब वो जाएंगे सारे जनों में काम करेंगे तो वो ज़्यादा कंफर्टेबल होंगे, उनकी वो वो एक जोन जो होगा वो हो जाएगा, थोड़ा सा नॉर्मल हो जाएगा, वो आइस ब्रेकिंग जिसको कहते हैं, आइस ब्रेकिंग उनकी पहले ही हो चुकी होगी, ठीक हो गया। और अब इस चैप्टर की लास्ट चीज़ डिस्कस करेंगे जो कि है मल्टी प्रोजेक्ट रिसोर्स स्केड्यूल्स, ठीक है। मल्टी प्रोजेक्ट्स अगर आपके हों, ठीक है, एक ही बंदा मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स हैंडल कर रहा है, कोई एक टीम, एक मतलब एक फर्म है, ठीक है, तो अगर वो मल्टी प्रोजेक्ट्स हैं आए हुए हैं उसके पास, वो उसको करेगा तो वो तब थोड़ा सा और भी देखभाल के काम करे, ठीक है। बाज़ दफ़ा ऐसा भी हो सकता है कि Resources, कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे होते हैं जिनके Resources जो हैं वो शेयर्ड किस्म के होते हैं, ठीक है। तो अगर एक, अब इसमें दो चीज़ें हो सकती हैं कि जैसे कि आपकी क्लास में किसी तलहा का एक प्रोजेक्ट है, ठीक है, उसमें वो कह रहा था कि एक पार्टी जो है वो सॉफ्टवेयर डेवलप कर रही है, दूसरी जो है वो हार्डवेयर पे काम कर रही है, ठीक है। तो अब इसके प्रोजेक्ट को अगर आप देखें तो अगर सॉफ्टवेयर वाला काम होगा तो मेरे ख्याल में हार्डवेयर वाला काम होगा, ठीक है। तो अब ये है कि अगर सॉफ्टवेयर वाले काम में अगर डिले आ जाता है तो हार्डवेयर वाला काम डेफिनेटली डिले हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें ये होता है कि आप जो रिसोर्स एलोकेट करें ना मल्टी प्रोजेक्ट्स में, तो ज़रा ठीक तरीके से करें। आप ये ना हो कि अगर आप सॉफ्टवेयर के जो बंदे हैं जो सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहे हैं उनको उन बंदों को कहीं और ना भेज दें आप, ठीक है। मतलब फ़र्ज़ करेंगे कोई चार पाँच एक प्रोजेक्ट चल रहे हैं, क्लास का भी कोई एक प्रोजेक्ट चल रहा है, ठीक है, और मैं उन्हीं की टीम का बंदे को कहीं और ऐसी जगह पे भेज दूँ तो जिसकी वजह से उनका वो क्रिटिकल पाथ आगे पीछे हो जाता है। फिर होगा क्या कि उनका आगे जो हार्डवेयर वाला भी प्रोजेक्ट थोड़ा सा हिल जाएगा, ठीक हो गया। तो आप जो है ना ओवरऑल स्केच जो स्केड्यूल होता है ना उसको थोड़ा सा देख के इस तरह से करते हैं, मल्टी प्रोजेक्ट्स में हो गया, ठीक है। फिर आप जो है जो आपके Resources होते हैं ना वो भी थोड़ा सा देख के हो सकता है कि अभी देखें आपकी बुक में बल्कि एक अच्छी एग्जांपल लिखी हुई थी, सिंपल सी एग्जांपल थी बट अच्छी थी, कि आप के पास इस टाइम फ़र्ज़ करें कि ऐसा प्रोजेक्ट आया हुआ है जिसमें आपने पूरे घर को रिनोवेट करना है और आपको दस इलेक्ट्रिशियंस चाहिए, ठीक है। तो वो आपको सिर्फ इस टाइम पे दस बंदे चाहिए, आपको वैसे पाँच बंदे भी बहुत हैं। तो आप थोड़े से ऐसे मौके पे किस तरीके से करना है उस प्रोजेक्ट को हैंडल करने के लिए, वो फिर आप देखभाल के करें। हो सकता है कि आपके पास फिर क्या क्या आइडिया जनरेट होते हैं उसमें, अब ये भी हो सकता है कि आप थोड़े से बंदे उन दिनों के लिए कहीं और से हायर कर लें, ठीक हो गया, या आप उन्हीं बंदों को कहें कि आप ओवर टाइम कर लें, कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। ये it depends on the situation, circumstances, everything, तो इस हिसाब से होता है। तो बेसिकली जिस टाइम आप इन इस इस पे आते हैं तो आप अपने इसको जो है ना अपने Resources को थोड़े से देख के यूटिलाइज करते हैं। और बाकी ये कि इंशाल्लाह जब हम क्लास में आएंगे कल कल परसों जो है आपकी, तो आ, उस क्लास में इंशाल्लाह हम फिर डिस्कस करेंगे इन डिटेल और भी कि किस तरह से होगा। फिर जो क्लास में डिस्कशन वाली जो हमारी होती है चैट और कन्वर्सेशन, हम उसको उसी तरीके से इंशाल्लाह लेके चलेंगे। चलें ठीक है, thank you so much, अल्लाह हाफिज़।